नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स आज हम यहाँ पर देखने वाले हैं BA 2nd year का Sociology का अपना हो जाता है First Paper. सेकंड Paper क्या रहने वाला है? सेकंड Paper जो आगरा यूनिवर्सिटी वाले हैं उनके लिए रहने वाला है MCQ। क्या रहने वाला है भाई? MCQ हो जाता है अपना। तो इसके लिए क्या चाहिए? इसके लिए चाहिए अपने नोट्स, है ना। इसके लिए नोट्स चाहिए आपके लिए। तो नोट्स कहाँ मिलेंगे? डिस्क्रिप्शन मिल जाएंगे। तो भाई MCQ के लिए नोट्स बहुत ज़रूरी है, बहुत ही ज़रूरी आपका हो जाता है MCQ के लिए। तो भाई नोट्स 100% डाउनलोड करना है और MCQ क्वेश्चन का एक भी क्वेश्चन मिस नहीं करना है तब, ठीक है। और थ्योरी वाइज नोट चाहिए तो ये भी आपको कहाँ मिलेगा? डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स बढ़ते हैं फटाफट क्वेश्चनों की ओर। तो आज जो हो जाता है एक महत्वपूर्ण सूचना, पहली बात आपको ये बता दूं, आपको जब थ्योरी वाइज लिखना होता है तो आपके लिए तीन पेनों की आवश्यकता होती है। एक जो क्वेश्चन लिखते हैं वो होता है काला सिंपल पेन, ठीक है, मतलब पतली पेन वाला। उसके बाद जो हेडिंग लिखते हैं, हेडिंग के लिए मोटा पेन चाहिए होता है, तो मोटा पेन बहुत महत्वपूर्ण है। उसके बाद जो लिखना होता है उत्तर, उसकी थ्योरी लिखनी होती है, थ्योरी के लिए आपको क्या चाहिए? पतला पेन चाहिए, नीला। तो फ्रेंड्स आप हेडिंग महत्वपूर्ण और मजबूत बनाइएगा तो आपको नंबर क्या होंगे? अच्छे मिलेंगे। अगर आपकी हेडिंग मजबूत नहीं होगी तो नंबर मजबूत नहीं होंगे। तो आज के देखने वाले हैं कौन कौन सा important question है Sociology के। बस इतने ही क्वेश्चन की हेडिंग याद कर लीजिएगा, एक बार थ्योरी पढ़ना, सिर्फ एक बार थ्योरी पढ़ना, उसके बाद हेडिंग पर फोकस करना, ठीक है, जो कि एक भी हेडिंग मिस ना हो और आप अच्छे क्वेश्चन एग्जाम में ला पाओ। तो बढ़ते हैं फटाफट क्वेश्चनों की ओर। बस यही क्वेश्चनों की थ्योरी और हेडिंग पढ़ना है, बाकी कुछ नहीं पढ़ना है। यहाँ देखो, देखा है तुम्हारा, ये देखा है मंडल आयोग। मंडल आयोग क्या होता है? अन्य पिछड़ा वर्ग, समस्याएं उनकी, ठीक है। मंडल आयोग क्या है? अन्य पिछड़ा वर्ग किसे कहते हैं, इनकी समस्याएं कौन कौन सी हैं। जातिगत समस्या, जातिगत जो होता है समानता, उसके क्षेत्रवाद को भी आपको क्या करना है, समझाना है, ये होता क्या है और समझाना है, ठीक है, हेडिंग डालकर। बात करते हैं लैंगिक विषाक्तता, लैंगिक समानता के कारण, प्रकार और क्षेत्र के बारे में बताना है। पूछ सकता है लैंगिक विषमता और लैंगिक समानता में अंतर क्या है, तो ये क्वेश्चन आपका शॉर्ट बन जाएगा। बात करते हैं सामाजिक समस्या की, की अवधारणा आपको बताना है, ठीक है, और इसके लक्षण और विशेषताओं को लिखना है, और दलित का अर्थ क्या होता है इसकी भी समस्या आपको बताना है, हेडिंग डालकर ध्यान रखना है। क्या कर कर हेडिंग डालकर, निखर थ्योरी मत लिखना, ओनली थ्योरी मत लिखना, तुमसे अभी कह रहा हूं, ठीक है, आपको हेडिंग पर फोकस देना है। बात करते हैं मानव अधिकार क्या है, निर्धनता का अर्थ तथा कारण और परिणाम आपके बताना है, ठीक है। तो हेडिंग इसकी भी सारी सारी याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा हो जाता है? अंतःपीढ़ी संघर्ष को रोकने का उपाय। जो अंतःपीढ़ी संघर्ष है उसको रोकने के उपाय और विस्थापन क्या है, इसके कारण भी आपको देख लेना है, ठीक है। बात करते हैं अंतःपीढ़ी संघर्ष, लक्षण, उपाय, और देखा है भारत में बुजुर्गों की समस्या क्या क्या रहने वाली है, इसको देख लेना है। फिर देखा है दहेज क्या होता है, दहेज प्रथा के कारण और घरेलू हिंसा के तथा उसके कारण भी आपको यहाँ पर देख लेना है, ठीक है। ध्यान से, हेडिंग बहुत मजबूत है, हेडिंग मजबूत होंगी, नंबर नंबर मजबूत मिलेंगे, ठीक है। थ्योरी बस एक बार पढ़ना, हेडिंग 100 बार पढ़ना। अब भी कह रहा हूं तुमसे, थ्योरी एक बार पढ़ना, हेडिंग 100 बार पढ़ना, जो कि आपके माइंड में फिक्स हो जाए। बात करते हैं घरेलू हिंसा अधिनियम 2005, विवाह विच्छेद के परिणाम भी आपको यहां पर देख लेना है। मतलब घरेलू हिंसा अधिनियम 2005 के बारे में लिखना है, ठीक है, इसकी हेडिंग मजबूत डालना। फिर फिर देखा है विवाह विच्छेद के परिणाम भी आपको यहाँ पर समझा देना है। बात करते हैं मूल्यों के संकट, सामाजिक मूल्य, देखो मूल्यों के जो संकट था उसका महत्व और उसके प्रकार आपको बताना है। मूल्यों के संकट क्या हैं, अब इसके महत्व कौन कौन से, इनके प्रकार कौन कौन कितने टाइप के होते हैं, हेडिंग डालकर आपको मजबूती समझाना है। बात करते हैं देखा है पारिस्थितिक क्या है, जो पारिस्थितिकी होता है वो होता क्या है, इसकी विशेषताएं, उपयोगिता। बाद रखा है तुम्हारा श्वेत बसन जो अपराध है, श्वेत बसन अपराध है, उसके प्रकार व विशेषताएं लिखनी है, ठीक है। मोटे पेन से हेडिंग डालना। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है तुम्हारा मादक द्रव्य व्यसन, जो मादक द्रव्य व्यसन होता है मतलब नशाखोरी होती है, उसका अर्थ आपको बताना है, इसके प्रकार, कारण और दुष्प्रभाव भी आपको बताना है हेडिंग डालकर, ठीक है। देखो कभी भी कॉपी चेकर जो होता है वो क्या करता है, हेडिंग पर फोकस करता है, आपकी थ्योरी कभी नहीं पढ़ता है। बात करते हैं देखो मद निषेध क्या होता है, इसके लाभ, अपराध का कार्य और विशेषताओं के कारण भी आपको यहाँ पर बता देना है, ठीक है। बात करते हैं बाल अपराध क्या होता है, फिर देखिए आत्महत्या है, इसके कारण, अर्थ और उस प्रकार के बारे में आपको बताना है, ठीक, कितने प्रकार से हो सकता है बाल अपराध, और आत्महत्या क्या है इसके बारे में डिटेल में आपको समझा देना है, मगर हेडिंग मजबूती डालना, ठीक है। बात करते हैं देखिए आतंकवाद क्या है, लक्षण, उपाय, प्रकार और दुष्परिणाम के बारे में आपको यहाँ पर बता देना है, ठीक है, मजबूती से हेडिंग डालकर। फिर देखा है जाति की विशेषताएं, भारत में जातिवाद के विचार को भी आपको बताना है, ठीक है, इस पर विचार करना अच्छे प्रकार से और हेडिंग डालकर समझाना है। फिर देखा है भारतीय अल्पसंख्यक विशेषताएं और समान समस्याओं के बारे में यहाँ पर बताना है। भारतीय जो अल्पसंख्यक हैं उनकी विशेषताएं क्या हैं और उनकी समस्याएं क्या हैं, इनके बारे में हेडिंग डालकर मजबूती से समझाना है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है तुम्हारा मुस्लिम विवाह विच्छेद का उल्लेख कीजिएगा, मुस्लिम विवाह विच्छेद क्या है, है ना, इसके बारे में डिटेल में समझाना है और पर्यावरण प्रदूषण के बारे में भी आपको बता देना है। थ्योरी वाइज लिखना है, मगर थ्योरी देखो थ्योरी एग्जाम में कुछ नहीं है, थ्योरी कॉपी चेक नहीं करता है कुछ, ज्यादातर ज्यादातर क्या करता है हेडिंग पर फोकस करता है, तो हेडिंग मजबूत होंगी तो नंबर मजबूत मिलेंगे आपके लिए। बात करते हैं उपभोक्ता और साइबर अपराध क्या होते हैं, इसके बारे में आपको बताना है। ये क्वेश्चन बहुत बार बार एग्जाम में रिपीट होता है, तो ये क्वेश्चन बहुत जरूरी है आपके लिए। उपभोक्ता और साइबर अपराध क्या होता है, ठीक है, तो इसको मजबूती से करना, इसकी हेडिंग मजबूत डालना, ठीक है, थ्योरी कोई नहीं पढ़ता है, तो यहाँ पर बस हेडिंग मजबूत होना चाहिए, नंबर मजबूत मिलेंगे। तो फ्रेंड्स सब सभी लोग क्या करना है, इसकी स्क्रीनशॉट ले लेना है, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट, बिल्कुल। तो ये हो गए अपने सारे के सारे स्क्रीनशॉट हो जाते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स नोट्स चाहिए, डिस्क्रिप्शन में रखा है नोट्स, वहां पर डाउनलोड करो, एमसीक्यू थ्योरी वाइज सब मिलेंगे, ठीक है। मगर ये थ्योरी सिर्फ एक बार पढ़ना, मैं कह रहा हूं हेडिंग सौ बार पढ़ना, ठीक है। तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। तो फ्रेंड्स जय हिंद, जय भारत।